Assalamualaikum. I am your math teacher from Little Masters Model School. Hope you all are fine and staying safe at home. Today we are going to start exercise 5.2. 5.2 में भी एडिशंस हैं, लेकिन अब आपके पास जो क्वेश्चंस हैं वो मिक्स वैल्यूज़ के हैं। पहले आपके पास जो क्वेश्चंस थे उसमें प्रॉपर फ्रैक्शन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन के बेस पर और डिनोमिनेटर सेम थे या नहीं थे सेम। हमने दो पार्ट उन पर वो डिस्कशन की थी 5.1 में। अब 5.2 में आपके पास डिनोमिनेटर सेम भी हो सकते हैं और डिनोमिनेटर सेम नहीं भी हो सकते। तो आपको जब ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो उन चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर डिनोमिनेटर सेम होंगे तब कैसे सोल्यूशन करना है और जब नहीं होगा तब कैसे सोल्यूशन करना है। तो सबसे पहले तो हम इसको सॉल्व करेंगे। ये वाली वैल्यू जो आपको नज़र आ रही है इसे कहते हैं मिक्स वैल्यू। तो इसको सॉल्व करने का तरीका आसान है कि डिनोमिनेटर को साइड वाली वैल्यू के साथ हमने पहले मल्टीप्लिकेशन करना है, मल्टीप्लाई करवाना है। थ्री वन ज़ा थ्री और उसमें जो वैल्यू का आंसर आ रहा है, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आ रहा है उसको हम न्यूमरेटर के साथ प्लस करवा देंगे। तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री में वन प्लस किए four, four upon three, denominator as it is रहेगा, बीच में आया प्लस। अब हम दूसरे फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं मिक्स वैल्यू को। थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री में टू प्लस किए five, five upon three. Mix value के आंसर हमेशा इम्प्रॉपर ही आते हैं। मिक्स वैल्यू का आंसर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आता है। जब आपके पास एक मिक्स वैल्यू सॉल्व हो जाएंगी तो एक फ्रैक्शन की सूरत में आ जाएगा। फिर आप ये देखेंगे कि डिनोमिनेटर सेम है या नहीं सेम। तो आपको नज़र आ रहा है कि इस सवाल में डिनोमिनेटर सेम है, ये भी थ्री है, ये भी थ्री है। तो जब डिनोमिनेटर सेम है तो हमें उसे एक कॉमन ले लेना है और ऊपर वाली वैल्यूज़ को एज it is उतार देना है। तो four plus five equals to nine, nine upon three. अब नाइन अपॉन थ्री जो है वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, लेकिन ये कट रहा है। पहले हम इसे काट लेते हैं। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। हम जब हम इसको सॉल्व करते हैं थ्री अपॉन वन आ रहा है, तो हम नीचे वाला वन नहीं लिखते आंसर में, तो हम सिर्फ इसका थ्री आंसर लिखेंगे। अब हम एक और क्वेश्चन इसका सॉल्व कर रहे हैं। बाकी दो क्वेश्चन जो आपको और वर्कशीट में दिए गए होंगे असाइनमेंट के तौर पर पीडीएफ में, वो आपके पास पहले क्वेश्चन जैसे ही हैं। अब हम क्वेश्चन फोर जो सॉल्व कर रहे हैं इसमें मिक्स वैल्यूज़ भी हैं और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन सॉरी जो डिनोमिनेटर्स हैं वो डिफरेंट हैं। तो पहले हम मिक्स वैल्यूज़ को सॉल्व करेंगे, फिर हम डिनोमिनेटर सेम करेंगे। तो मिक्स वैल्यूज़ कैसे सॉल्व होंगी? नीचे वाला जो नंबर है वो डिनोमिनेटर है, वो साइड वाली वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, और ऊपर वाली वैल्यू जो है वो न्यूमिरेटर है, तो टू वन ज़ा टू का जो आंसर आएगा वो हम न्यूमिरेटर में प्लस कर देंगे। टू वन ज़ा टू और one three, three upon two plus four one ज़ा फोर और वन फाइव, फाइव अपॉन फोर, दोनों के इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बन गए। अब हम ये देखेंगे कि डिनोमिनेटर सेम है कि नहीं, तो डिनोमिनेटर सेम नहीं है, हमें सेम करने हैं। वो कैसे कि छोटा वाला जो डिनोमिनेटर है उसको बड़े डिनोमिनेटर के इक्वल लेकर आना है। तो हम टू को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि वो मल्टीप्लाई होकर उसका आंसर फोर बने।
तो टू मल्टीप्लाई टू आता है फोर। तो पहले हम इस तरह से इसको मल्टीप्लिकेशन के तौर पर लिखेंगे। तो जिस नंबर से डिनोमिनेटर यानी टू से अगर डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई हो रहा है तो न्यूमिरेटर जो इसका न्यूमिरेटर है वो भी टू से ही मल्टीप्लाई होगा। तो इस तरह से हम इस पूरे एक फ्रैक्शन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम मिक्स वैल्यू का आंसर ले आते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, फिर हम मिक्स वैल्यू को से सॉल्व नहीं करते क्वेश्चन, फिर हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन वाली वैल्यू से ही आगे का सारा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसी तरह अब ये डिनोमिनेटर जो है ये बड़ा ही है तो हम फाइव अपॉइंट फोर को वन से ही मल्टीप्लाई करेंगे। इन दोनों में से जो बड़ा होगा डिनोमिनेटर वो वन से ही मल्टीप्लाई होगा। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, प्लस फाइव वन ज़ा फाइव, फोर वन ज़ा फोर। यहाँ देखें डिनोमिनेटर सेम हो गए। अब हम इसको एलसीएम की सूरत में उतार लेंगे और जो ऊपर के न्यूमिरेटर्स हैं वो एज it is लिखे जाएंगे, यानी कि six plus five, six plus five equals to eleven, eleven upon four. अब eleven upon four is a improper fraction because its numerator is bigger than its denominator. इसका न्यूमरेटर बड़ा है अपने डिनोमिनेटर से और ये कट भी नहीं रहा, तो नहीं कटेगा तो ये डिवाइड होगा। हम इलेवन को डिविडेंड बनाएंगे, यानी कि डिवाइड के अंदर वाली वैल्यू, और डिनोमिनेटर को हम डिवाइजर बनाएंगे, डिवाइड के बाहर वाली वैल्यू। फोर के टेबल में इलेवन नहीं आता तो हम ये देखेंगे उससे छोटी वैल्यू क्या आती है, एट आती है। फोर टू ज़ा एट, इलेवन में से माइनस के एट तो थ्री is reminder. अब इसको लिखेंगे कैसे कि रिमाइंडर हम न्यूमिनेटर बना देंगे और जो क्वोशेंट था वो हम साइड वाली वैल्यू बनाएंगे और जो डिवाइजर है उसे हम डिनोमिनेटर बना देंगे, यानी कि नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला साइड में, साइड वाला नीचे। अब आपके पास जो क्वेश्चन गिवन है उसमें पहले तो मिक्स वैल्यू सॉल्व करना है, उसके बाद डिनोमिनेटर को भी सॉल्व करना है, लेकिन इस दफ़ा डिनोमिनेटर थोड़ा चेंज सॉल्व होगा। वो कैसे कि पहले तो हम मिक्स वैल्यूज को सॉल्व कर लेते हैं कि टू को मल्टीप्लाई करते हैं फाइव से, टू फाइव ज़ा टेन, टेन और one eleven, eleven upon two plus three two ज़ा सिक्स, सिक्स और टू कितने हो गए, थ्री, सॉरी थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री को हमने डिवाइड किया सिक्स से, मल्टीप्लाई किया सिक्स से, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, एटीन में टू प्लस के ट्वेंटी, ट्वेंटी अपॉन थ्री। अब आपके पास जो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आया, अब आप देखें एक का डिनोमिनेटर टू है और एक का थ्री है। पहले हमारे पास जितने बड़े वैल्यूज होती थी उसको हम छोटे ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करते थे कि वो बड़ी वैल्यू में आंसर आ जाता है। लेकिन अगर हम ये देखें कि टू को अगर हम ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करें तो टू के टेबल में तो थ्री नहीं आता, टू वैल्यू छोटी है थ्री से, लेकिन टू के टेबल में थ्री नहीं आता। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जब दोनों नंबर एक दूसरे के टेबल में नहीं आ रहे होते तो हम क्या करते हैं फर्स्ट फ्रैक्शन को सेकंड फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करवाते हैं और सेकंड फ्रैक्शन को फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि ये एक दूसरे के अपोजिट से मल्टीप्लिकेशन हो जाती है। अब थ्री इलेवन अपॉन टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा और टू ट्वेंटी अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इससे क्या होगा, आपके डिनोमिनेटर सेम आएंगे। कैसे, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स, उसके बाद प्लस ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, थ्री टू ज़ा सिक्स। देखें डिनोमिनेटर सेम आ गए, क्यों? क्योंकि हमने एक दूसरे अपोजिट से मल्टीप्लाई करवाया था। अब डिनोमिनेटर सेम हो गए तो हमने इसको लिखकर थर्टी थ्री प्लस फोर्टी को सेवेंटी थ्री अपॉन सिक्स किया, क्योंकि thirty three plus forty seventy three होते हैं, seventy three upon six is a improper fraction और ये कट नहीं रहा, और हम इसको डिवाइड करेंगे। सिक्स सेवेंटी थ्री को हमने सिक्स से डिवाइड किया, सिक्स वन ज़ा सिक्स माइनस किया, वन इज रिमाइंडर, ऊपर से उतारा थ्री, थर्टीन हो गया, सिक्स के टेबल में थर्टीन नहीं आता, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन इज रिमाइंडर। अब नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला साइड में, साइड वाला नीचे। ये थी आपकी एक्सरसाइज 5.2 जिसमें मिक्स वैल्यूज थी और डिनोमिनेटर सेम भी थे और नहीं भी थे। पॉइंट टू के बाद 5.3 करेंगे। 5.3 में do these सब, सब्ट्रैक्शंस हैं। जैसे हमने फ्रैक्शन के एडिशन सॉल्व किए थे, इसी तरह हम फ्रैक्शन के सब्ट्रैक्शन सॉल्व करेंगे। बात सही है कि फर्स्ट वाले इस एक्सरसाइज में जो आपका 5.3 है, इसके part A में क्या है कि वही चीज़ है कि दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, तो बस आपने एक दफ़ा लिखकर और टू माइनस वन, पहले हम प्लस करते थे, अब हम माइनस करेंगे, तो two minus one one, one upon three answer. क्यों? क्योंकि वन अपॉन थ्री नहीं कटेगा, लेकिन ये प्रॉपर फ्रैक्शन है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर टू देखिए, four upon five minus two upon five, इसमें भी डिनोमिनेटर सेम है। जब डिनोमिनेटर सेम होंगे तो हम क्या करेंगे, एक दफ़ा इसको कॉमन ले लेंगे, या इसको हम एलसीएम भी कहते हैं, लेकर और ऊपर वाले न्यूमिनेटर हम एज it is उतार लेंगे, फोर माइनस टू, तो four minus two, two upon five. वैसे तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन है क्योंकि इसका जो न्यूमिनेटर है वो अपने डिनोमिनेटर से छोटा है, इसीलिए ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, और दूसरा ये कट नहीं रहा। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री भी ऐसा ही है कि डिनोमिनेटर सेम है, हमने एक दफ़ा लिया फोर माइनस वन, थ्री आया थ्री अपॉन सिक्स, और थ्री अपॉन सिक्स अब जो है, है तो प्रॉपर फ्रैक्शन लेकिन कट रहा है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा six, one upon two answer. इसी तरह question number four, five upon six minus three upon six, denominator same थे, लिख दिया एक दफ़ा common LCM, five minus three two, two upon three, two one ज़ा टू, टू थ्री ज़ा six, one upon three answer.
और इसी तरह क्वेश्चन नंबर फाइव भी सॉल्व होगा, seven upon eight minus three upon eight. इनमें भी डिनोमिनेटर सेम है। हमने एक दफ़ा डिनोमिनेटर लिखना है, ये वाली लाइन लगाना मत भूलिएगा, ये डिवाइड की लाइन होती है। न्यूमरेटर्स को हम एज it is लिखेंगे, seven minus three four, four upon eight. एक तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन है और दूसरा ये कि अब हमें ये देखना होगा कि ये कट रहा है, एक ही टेबल से कटने चाहिए दोनों नंबर्स। तो हमने फोर और एट को फोर के टेबल से ही कट किया है, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। तो इस तरह आपकी 5.3 भी एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये दोनों फ्रैक्शंस के मेथड समझ आ चुके होंगे। इंशाअल्लाह नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट पार्ट के साथ, नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।